Joshimath में इस वक्त आपदा का समय है और इसी लिहाज से शंकराचार्य जी ने खुद पीआईएल दायर की है, जनहित याचिका दायर की है। <clears throat> आपसे हम समझना चाहेंगे शंकराचार्य जी, जो आपने पीआईएल दायर की है इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में, उसमें क्या कुछ मांगे आपकी तरफ से रखी गई हैं?
देखिए, हमने ये चाहा है कि जो उत्तरदायी संस्थाएँ हैं, सरकार है, उनको निर्देश सुप्रीम कोर्ट जारी करे कि इस घटना को हल्के में न लें, गंभीरता से लें, क्योंकि केवल 20-25 हजार लोगों की प्राण का ये प्रश्न नहीं है, सबके प्राण संकट में है, ये भी बहुत बड़ी बात है। इसके अलावा बहुत बड़ी संपत्ति है और ये शहर एक धरोहर है और केवल ये 20-50 हजार लोगों का केंद्र नहीं है, ये समस्त सनातन धर्मी 80 करोड़ से अधिक जो सनातन धर्मी हैं, उन सनातन धर्मियों की आस्था का केंद्र है ये। भगवान शंकराचार्य जी ने चार पीठ जो बनाए हैं उनमें से ये प्रमुख पीठ है और उत्तर विश्व की ये राजधानी है धर्म की, तो इसको उसी रूप में लिया जाना चाहिए और इसी अनुसार के निर्देश जारी किए जाने चाहिए, क्योंकि यहाँ पर एक वर्ष से अधिक का समय हो गया जब से ये क्रैक्स आने शुरू हुए, लेकिन प्रशासन ने कोई इसका ध्यान नहीं रखा। जब घरों में दरारें बढ़ने लग गईं, मकान गिरने लग गए, लोग अपने घरों को छोड़ करके अपने रिश्तेदार नातेदारों में जाने लग गए और तब भी नहीं सुना गया ठीक से। फिर जब बहुत बड़ा मसान जुलूस निकला जिसमें पूरे शहर के लोग सम्मिलित हो गए, तब अब कुछ सक्रियता दिखाई दे रही है। तो हमको लगता है, और ये सक्रियता जब तक तेजी है तब तक रहेगी, स्वाभाविक है। फिर दूसरे काम, चूंकि सरकारों के सामने बहुत काम होते हैं तो दूसरे कामों में व्यस्त हो जाएँगे। तो इसलिए हम चाहते थे कि हमारा माननीय उच्चतम न्यायालय इसमें कोई ऐसा निर्देश पारित कर दे जिससे ध्यान पूरा बना रहे और ये नगर बच सके।
आ, कल मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी आए थे, पूरे इलाके का उन्होंने सर्वे किया। हमने उनसे ये सवाल पूछा था कि लगातार जो मिश्रा कमेटी की रिपोर्ट है और एक्सपर्ट्स पैनल की रिपोर्ट्स आती रही हैं अलग अलग इंडिपेंडेंट, उस पर सरकार ने वक्त रहते ध्यान नहीं दिया। क्या आपको भी वही बात लग रही है? क्योंकि आप पीआईएल में मुझे लगता है वही प्रेयर आप भी रख रहे हैं एक तरह से।
नहीं, जो 1976 की मिश्रा कमेटी की रिपोर्ट है वो तो मार्गदर्शक ही है, क्योंकि उन्होंने ये तभी कह दिया था कि joshimath में समस्याएँ बढ़ जाएँगी अगर यहाँ पर ज्यादा छेड़छाड़ की गई, क्योंकि ये बहुत कच्चे आधार पर ये स्थिर है। उसके बाद इक्यानवे में, फिर छियानवे में, फिर उसके बाद 2003 में और उसके बाद कई बार ऐसे मौके आए। और अभी तपोवन यहाँ से ज्यादा दूर नहीं है, एक वर्ष डेढ़ वर्ष पहले ही वहां पर बहुत बड़ी आपदा आई जिसमें 200 लोग काल कबलित हो गए। तो इन सब परिस्थितियों के मद्देनजर इस, इस बारे में अध्ययन होना चाहिए था। लेकिन देखिए गजब की परिस्थिति है कि इतने सब संकेतों के बावजूद एक वर्ष से तो joshimath में दरारें दिखाई दे रही हैं स्पष्टता के साथ, फिर भी आज सरकार या कोई दूसरी एजेंसी ऐसी नहीं है जो पूरी दृढ़ता के साथ जनता के सामने आकर के कह सके कि ये इन कारणों से ये घटना हो रही है, ये जो दरारें आपके यहाँ आ रही हैं, ये जो परिस्थिति निर्मित हो रही है, ये जो पानी का रिसाव जगह जगह से हो रहा है, ये जो मकान एक दूसरे पे टिक जा रहे हैं तिरछे होकर के, ये सब इस कारण से हो रहा है। ऐसा कहने के लिए आज कोई सक्षम नहीं है। क्यों नहीं सक्षम है? अगर अध्ययन किया होता तो कह सकते थे। तो ये कितनी बड़ी बात है कि इतने संकेतों के बाद भी हमने स्टडी करके नहीं रखी है। हम लोग तो भरोसे पर रहते हैं कि सरकारें ये कर रही होंगी, तो लेकिन आज कोई कहता है कि एनटीपीसी के कारण है, टनल उनकी जो नीचे से सुरंग बना करके जा रही है उसके कारण है, कोई कहता है कि बड़े बड़े मकान बन गए हैं उसके बाहर से हो रहा है, कोई कहता है कि ऑल वेदर रोड बन रही है उसके ब्लास्टिंग के धमक से हो रहा है। जाने कितने और तर्क दिए जा रहे हैं, जितने में हुए उतनी बातें हो रही हैं। तो ये दुर्भाग्यपूर्ण है हमारी दृष्टि से। हमको हम ये चाहते थे और चाहते हैं कि पता चले पक्के कारण का कि ये कारण है, और जब कारण पता चल जाएगा तो उसके निवारण का उपाय भी हम खोज लेंगे। कारण तो पता चले, पहले जांच हो जाए तो दवाइयां तो अपने पास हैं, डॉक्टर कोई ना कोई दवाई दे के ठीक कर ही लेगा, लेकिन कारण का ही अभी पता नहीं है। तो ऐसी परिस्थिति हो गई है, कोई किसी से पूछो कोई बताने को ठीक से तैयार नहीं है। ऐसी स्थिति में अब तो हम ये सोच रहे हैं कि हम खुद जो है कुछ विशेषज्ञों को हायर करें और एक कमेटी बना करके खुद इसके कारणों की जांच करके आगे बढ़ें, क्योंकि कहीं से कोई सहयोग ऐसा बौद्धिक मिलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। जनता त्राही त्राही कर रही है, लोग हमारे पास आके रो रहे हैं, हम क्या कर लेंगे? तो ऐसी परिस्थिति में अगर हम लोगों को पहले से पता होता कि हम लोगों को ये करना होगा तो हम पहले से अध्ययन करके रखते। तो बहुत कुछ हम सीखने समझने को भी मिल रहा है, लेकिन अभी यहाँ पर बहुत कुछ करने की आवश्यकता है और ये सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शन से ही संभव है, ऐसा मानते हुए हम सुप्रीम कोर्ट में जा करके पहुंचे हैं।
जी, अब ये जो ज्योतिर्मठ है और joshimath दोनों ही हिंदू आस्था के लिहाज से बहुत अहम माना जाता है। ज्योतिर्मठ में दरारें हैं, नरसिंह मंदिर में दरारें हैं, मुख्यमंत्री खुद देख के गए हैं और आप खुद कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं सरकारों की तरफ से कोताही बरती गई है। तो क्या इससे पहले भी आप लोगों ने सरकारों को आगाह किया था, चेताया था, उनसे बातचीत की थी मठ की तरफ से?
जी बिल्कुल, हम लोग तो जब 2008 ईस्वी में गंगा अभियान चला रहे थे उस समय ही ये कह दिया था कि ये जो एनटीपीसी का प्रोजेक्ट है इसको नहीं बनना चाहिए। इसके लिए आंदोलन भी हम लोगों ने किया था। उस समय की सरकारों ने हमको ये कहा था कि नहीं नहीं, ये आप लोग विकास का विरोध कर रहे हैं। यहाँ के लोगों ने भी हम लोगों का विरोध किया था। हमारे जो शिष्य थे स्वामी ज्ञान स्वरूप सानंद, उन्होंने जब विरोध किया तो उनके मुंह पर काली स्याही यहाँ के निवासियों ने पोत दी थी। क्यों? क्योंकि उनको भड़का दिया गया था कि ये विकास के विरोधी लोग हैं, अगर ये लोग आएंगे तो आपका विकास ही रुक जाएगा। अब वही जनता कह रही है कि हमने उस समय आपकी नहीं सुनी क्योंकि हमको बरगला दिया गया था अधिकारियों के द्वारा। तो ये सब परिस्थिति है। अब हम उसमें जाना नहीं चाहेंगे क्योंकि ये समय नहीं है। ये समय है कि तत्काल लोगों के प्राणों की और इस बात की के आश्वासन की इस समय जरूरत है कि आपको जीवन कठिनाई में नहीं डाला जाएगा, आपके प्राण की भी रक्षा होगी और जिस परिस्थिति में आप रह रहे हैं पुनर्वास की अगर आवश्यकता हुई तो वैसा ही पुनर्वास हम आपको उपलब्ध करा देंगे।
जी, आप खुद भी आज कई इलाकों का मुआयना करने वाले हैं।
जी, हम जाना चाहते हैं। दो कारण हैं उसके। एक तो हम अपनी आंखों से परिस्थितियों को देखेंगे तो हमको ज्यादा समझ आएगी, क्योंकि जब बात कहनी है तो स्वयं समझे रहना जरूरी होता है। और दूसरे, जो लोग हैं वो हतोत्साहित हैं, उनको कुछ सूझ नहीं रहा है, आंखों के सामने उनके अंधेरा है, तो उनके मनोबल को बढ़ाना, उनके साथ खड़े होकर के ये भी हम जरूरी समझते हैं। तो इसी दृष्टि से जा रहे हैं और हम सरकारों से भी चाहेंगे कि वो भी थोड़ा संवेदनशील रवैया अपनाएं और हम और वो मिल करके इस समय की जो जरूरत है उसको पूरा करें।
से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो इस वक्त पूरे joshimath में आपदा जैसे हालात हैं, लोगों के अंदर डर है और यही वजह है कि ज्योतिर्मठ जो हिंदू आस्था का बहुत बड़ा केंद्र है, वहां से shankaracharya जी ने खुद सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल दायर की है और वो इसके साथ ये भी कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं लगातार सरकारों के द्वारा कोताही बरती गई और उसका नतीजा है कि अब जो joshimath के अलग-अलग हिस्सों में दरारें हैं और साथ ही हिंदू आस्था के प्रतीक ज्योतिर्मठ में भी अब दरारें दिखाई दे रही हैं।